प्राचीन मिस्र के राजा थुटमोस द थर्ड के इतिहास में एक अद्भुत विदेशी पक्षी का वर्णन किया गया है, जो प्रतिदिन बच्चे देता है। पारसी उन्हें आत्माओं के रूप में देखते थे जिनकी चीखें अंधेरे और प्रकाश के बीच ब्रह्मांडीय संघर्ष के बारे में बताती थीं। भविष्य की लड़ाइयों की सफलता की भविष्यवाणी के लिए रोमन उन्हें सैन्य अभियानों पर ले जाते थे। और आज ये पक्षी अभी भी हमारे खाने की थाली में एक महत्वपूर्ण, यद्यपि बहुत कम सम्मानजनक स्थान रखता है। आधुनिक चिकन मुख्य रूप से रेड जंगल फाउल और आंशिक रूप से तीन अन्य निकट संबंधी प्रजातियों से उत्पन्न हुआ है, जो सभी भारत और दक्षिण पूर्व एशिया के मूल निवासी हैं। इस क्षेत्र के बाँस के पौधे हर कुछ दशकों में केवल एक बार भारी मात्रा में फल पैदा करते हैं। जंगली पक्षियों की प्रतिदिन अंडे देने की क्षमता इन दुर्लभ दावतों का लाभ उठाने के लिए विकसित हुई होगी, जिससे भोजन प्रचुर मात्रा में होने पर उनकी आबादी में वृद्धि हुई होगी। ये कुछ ऐसा था जिसका उपयोग मनुष्य निरंतर आधार पर कर सकता था और पक्षियों की कमज़ोर उड़ान क्षमताओं और स्थान की सीमित आवश्यकता ने उन्हें पकड़ना और नियंत्रित करना आसान बना दिया। सबसे पहले पालतू मुर्गियाँ, जो कम से कम सात हज़ार साल पहले की हैं, भोजन के लिए नहीं, बल्कि आज कम स्वादिष्ट समझी जाने वाली किसी चीज़ के लिए पाली जाती थी। प्राकृतिक लेग स्पर्स से लैस प्रजनन नरों की आक्रामकता ने मुर्गों की लड़ाई को एक लोकप्रिय मनोरंजन बना दिया। दूसरी सहस्त्राब्दी ईसा पूर्व तक मुर्गियाँ इंडस वैली से चाइना और मिडल ईस्ट तक फैल गईं। उन्होंने शाही जीवनशालाओं पर कब्जा कर लिया और धार्मिक अनुष्ठानों में उनका उपयोग होने लगा। लेकिन यह मिस्र में था जहाँ पक्षी के इतिहास का अगला अध्याय शुरू हुआ। जब एक मुर्गी स्वाभाविक रूप से अंडे सेती है तो वो नए अंडे देना बंद कर देगी और 21 दिनों के लिए छह या अधिक अंडों के क्लच पर बैठी रहेगी। पहली सहस्त्राब्दी ईसा पूर्व के मध्य तक मिस्रवासियों ने मुर्गी के अंडों को गर्म राख के ऊपर टोकरियों में रखकर कृत्रिम रूप से सेना सीख लिया था। इससे मुर्गियाँ प्रतिदिन अंडे देने के लिए मुक्त हो गईं और जो शाही व्यंजन या धार्मिक प्रसाद था, वो आम भोजन बन गया। लगभग उसी समय जब मिस्रवासी अंडे से रहे थे, फिनीशियन व्यापारी मुर्गियों को यूरोप ले आए, जहाँ वो जल्द ही यूरोपीय पशुधन का एक अनिवार्य हिस्सा बन गई। हालाँकि लंबे समय तक चिकन की पूजनीय स्थिति उसके पाककला के साथ साथ मौजूद रही। प्राचीन यूनानियों ने युवा सैनिकों के लिए प्रेरणादायक उदाहरण के रूप में लड़ाकू मुर्गों का उपयोग किया था। रोमन लोग मुर्गियों को भविष्यवक्ता के रूप में देखते थे और सातवीं शताब्दी तक मुर्गे को ईसाई धर्म का प्रतीक माना जाता था। अगली कुछ शताब्दियों में मुर्गियाँ इंसानों के साथ जहाँ भी गईं, व्यापार, विजय और उपनिवेशीकरण के माध्यम से पूरी दुनिया में फैल गईं।
ओपियम वॉर्स के बाद चीनी ब्रीड को इंग्लैंड लाया गया और स्थानीय मुर्गियों के साथ क्रॉस कराया गया। इसने हेन फीवर या द फैंसी नामक एक घटना को जन्म दिया। पूरे यूरोप में किसान विशेष लक्षणों के संयोजन के साथ नई किस्मों को प्रजनन करने का प्रयास कर रहे थे। इस प्रवृत्ति ने चार्ल्स डार्विन का भी ध्यान आकर्षित किया, जिन्होंने सोचा कि क्या प्रकृति में भी इसी तरह की चयनात्मक प्रजनन प्रक्रिया होती है। विकासवाद के सिद्धांत के अपने ऐतिहासिक कार्य को अंतिम रूप देते समय डार्विन ने सैकड़ों मुर्गियों का निरीक्षण किया, लेकिन मुर्गे का विज्ञान में सबसे बड़ा योगदान अभी आना बाकी था। बीसवीं सदी की शुरुआत में ब्रिटिश वैज्ञानिकों की तिकड़ी ने ग्रेगर मेंडल के आनुवांशिक वंशानुक्रम के अध्ययन के आधार पर मुर्गियों की व्यापक क्रॉस ब्रीडिंग की। उच्च आनुवांशिक विविधता, विशिष्ट लक्षणों और पीढ़ियों के बीच केवल सात महीनों के कारण मुर्गियाँ एक आदर्श विषय थीं। इस कार्य के चलते प्रसिद्ध पनेट स्क्वायर का निर्माण हुआ, जिसका उपयोग किसी दिए गए जोड़े के प्रजनन से उत्पन्न होने वाले जीनोटाइप को दिखाने के लिए किया जाता था। तब से कई प्रजनन पहलों ने मुर्गियों को बड़ा और मांसयुक्त बना दिया और इससे पहले से कहीं अधिक अंडे देने लगी। इस बीच चिकन उत्पादन एक औद्योगिक फैक्ट्री जैसे मॉडल में स्थानांतरित हो गया, जिसमें पक्षियों को कागज की शीट जितने बड़े पदचिन्ह वाले स्थानों में पाला जाता है। और जबकि पशु अधिकारी और पर्यावरण संबंधी चिंताओं के कारण फ्री रेंज फार्मिंग की ओर बदलाव आया है, आज दुनिया की 22 बिलियन से अधिक मुर्गियों में से अधिकांश फैक्ट्री फार्मिंग है। ग्लैडिएटर्स और देवताओं को उपहार देने से लेकर यात्रा करने वाले साथी और अनुसंधान विषयों तक मुर्गियों ने सदियों से कई भूमिकाएँ निभाई हैं। और यद्यपि वो लौकिक अंडे से पहले नहीं आए होंगे, मुर्गियों का आकर्षक इतिहास हमें हमारे बारे में बहुत कुछ बताता है। क्या आप और अधिक छुपे इतिहास को जानना चाहते हैं? इतिहास के सबसे घातक रंगों के बारे में इस वीडियो को देखें या इस वीडियो के साथ दुनिया के सबसे प्यारे खेलों में से एक की उत्पत्ति का पता लगाएँ।